हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आप लोग के बीपीएससी जो जिन बच्चों ने पीजीटी commerce से फॉर्म फिल किया है, अकाउंटेंसी जिनका सब्जेक्ट है, उनकी मैं प्रिपरेशन करा रही थी। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे Depreciation के बारे में, ह्रास। बहुत ही अच्छा टॉपिक है, यहाँ से एक क्वेश्चन ज़रूर बनता है, एक या दो क्वेश्चन कभी कभी आ जाते हैं इससे रिलेटेड। तो आज के वीडियो में आपका टॉपिक रहेगा। इससे पहले भी मैं इसकी काफ़ी वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ, अलग से चैनल पर प्लेलिस्ट अवेलेबल है, देख सकते हैं आप, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले जिन बच्चों ने सब्सक्राइब नहीं किया होगा चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक जरूर करना बिल्कुल नहीं भूलना है और फ्रेंड्स आप वीडियो को शेयर कर देना है। सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि Depreciation होता क्या है, ह्रास क्या होता है। अच्छा, आप लोग जनरली जानते ही हो Depreciation के बारे में। जब हम जो कोई भी संपत्ति या एसेट इस तरह की होती है कि जैसे जैसे हम उसको यूज़ करते जाते हैं उसकी वैल्यू में, उसके मूल्य में कमी आती जाती है, घटता जाता है उसका मूल्य, तो उसे हम कहते हैं Depreciation. कभी कभी हम यूज़ करने की वजह से होता है, कभी कभी टाइम बीतने की वजह से होता है, बहुत से रीजंस होते हैं Depreciation के। आगे एमसीक्यूज जैसे जैसे सॉल्व करेंगे हम उसको समझते जाएंगे। तो Depreciation क्या होता है कि मेनली उसके मूल्य में जो कमी होती है उसको प्रयोग करने से या समय बीतने से या अप्रचलन के कारण। कभी कभी ये भी होता है कि वो मॉडल जैसे कि स्कूटी है या कार्स हैं, वो मॉडल आना बंद हो गया है तो क्या होगा, अप्रचलित हो गया है, अभी यूज में नहीं आता है, इस वजह से भी उसको हम Depreciation कहते हैं। जैसे कि आप लोग के पास जैसे कि कोई भी व्हीकल होगी, कार है, स्कूटी है, तो एक टाइम पीरियड रहता है उस तक ही उसकी वैल्यू रहती है, भले ही वो आपके पास सही कंडीशन में हो लेकिन उसकी मार्केट वैल्यू क्या होती है, वो जीरो हो जाती है। वो किस वजह से होता है, Depreciation लगने की वजह से होता है। तो धीरे धीरे जो किसी एसेट के, किसी संपत्ति के मूल्य में, उसकी वैल्यू में कमी होती चली जाती है, स्थायी रूप से कमी होती है, उसे हम ह्रास कहते हैं, यानी कि Depreciation कहते हैं। जो Depreciation होता है आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, जो हम अपने अकाउंट्स बना रहे होते हैं, अपनी जो अकाउंटिंग कर रहे होते हैं उसमें, क्योंकि सही हमको मूल्य ज्ञात करने के लिए, जो सही फाइनेंशियल कंडीशन को ज्ञात करने के लिए, सही प्रॉफिट को ज्ञात करने के लिए ज़रूरी होता है कि हम Depreciation को चार्ज करें और अपने जो अकाउंट बनाते हैं उसमें दिखाएं। तो क्यों आवश्यक होता है या क्यों इम्पोर्टेंस होता है, उसमें पहला पॉइंट जो आता है वो हो जाएगा शुद्ध लाभ ज्ञात करने के लिए, टू नो नेट प्रॉफिट, कि सही हमको नेट प्रॉफिट पता चले, क्योंकि जो Depreciation दिखाया जाता है उसे हम कहाँ पर दिखाते हैं, Depreciation को हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो बनाते हैं वहाँ पर हम डेबिट साइड में दिखाते हैं। इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि हम Depreciation को चार्ज करें। प्लस कि हम एसेट अकाउंट जो बनाएंगे वहां पर भी Depreciation दिखाएंगे तो हमें एसेट की भी सही वैल्यू पता चलेगी, जो कि हम कहाँ दिखाएंगे, बैलेंस शीट में दिखाएंगे। फिर आता है आर्थिक स्थिति जानने के लिए, to know the financial position. वही चीज़ जो मैंने अभी बताई कि जो एसेट है वो सही मूल्य पर आपके जो जो बैलेंस शीट है उसमें दिखाए, हम सही वैल्यू को दिखाए, इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि हम Depreciation को चार्ज करें। कि जो एसेट अकाउंट होता है वहां पर हम Depreciation को दिखाते हैं।
फिर आता है पूंजी को डूबने से बचाना, प्रिवेंट इरोजन ऑफ कैपिटल। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि जो हम अगर डिप्रिसिएशन का प्रोविज़न नहीं कर रहे, आयोजन नहीं कर रहे, कोई फंड नहीं बना रहे हैं जिसमें कि हम डिप्रिसिएशन चार्ज कर रहे हैं, तो इसमें ये रहता है कि जो हमारी एसेट है वो उतनी ही वैल्यू पर दिखाती रहेगी जो हमारी बैलेंस शीट होगी उसमें, लेकिन जबकि एक्चुअल में जो एसेट की वैल्यू है धीरे धीरे कम हो गई है, लेकिन हमारे जो आर्थिक स्थिति है, जो हमारा बैलेंस शीट है वो पूरा पूरा एसेट को दिखा रही है। तो धीरे धीरे क्या होगा, हमारी कैपिटल कम होती चली जाएगी और कैपिटलाइज हो जाएगा, जो हमारा अपना ओवर कैपिटलाइजेशन अंडर कैपिटलाइजेशन पढ़ा है, ओवर कैपिटलाइज हो जाएगी, जिसकी वजह से जो हमारा व्यवसाय है या बिजनेस धीरे धीरे डूब जाएगा, क्योंकि कैपिटल नहीं बचेगी तो धीरे धीरे वो डूब जाएगा। इसलिए इम्पोर्टेंट होता है कि हम प्रोविजन करते रहें और उसको हम जो एसेट है उसमें से लेस भी कर दें। फिर आता है संपत्ति के प्रतिस्थापन के लिए रिप्लेसमेंट ऑफ एसेट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हमने डिप्रिसिएशन चार्ज किया है या कोई फंड बनाया था जिसमें हम जो डिप्रिसिएशन का अमाउंट है उसको डालते जा रहे हैं, ट्रांसफर करते जा रहे हैं प्रॉफिट में से, तो जब हमारी एसेट को दस साल है, बीस साल, जो भी उसकी लाइफ रहेगी, उसके समाप्त होने के बाद इतना हमारे पास अमाउंट होगा कि हम उसको रिप्लेस कर देंगे उसी अमाउंट से। डायरेक्ट बिजनेस में से आप अगर बीस लाख की एसेट है उसे निकालेंगे तो क्या होगा, बिजनेस का सारा जितना भी प्रॉफिट होगा इधर से उधर हो जाएगा, कुछ भी बिजनेस उस साल आपका दिखाएगा नहीं, लॉस में चला जाएगा। लेकिन हम धीरे धीरे अगर जोड़ते रहेंगे तो वहाँ पर हमारे लिए आसानी हो जाती है, उतना अमाउंट होगा कि हम आसानी से उस एसेट को रिप्लेस कर देंगे, जिससे कि हमारा काम भी नहीं रुकेगा और हमारा लगातार बिजनेस चलता रहेगा। फिर आता है लाभांश का बंटवारा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिविडेंड। तो जो हम डिवाइजेबल प्रॉफिट निकालते हैं वहाँ पर हमें डिप्रिसिएशन चार्ज करना पड़ता है। अगर हम चार्ज किए बिना दे देंगे तो वहाँ पर सही जो हमारे खाते भी हैं, साथ में ये भी रहेगा कि हमारे जो प्रॉफिट है वो सही नहीं दिखाएगा, तो गलत भी है मेथड। सबसे पहले डिविडेंड हम पे करते हैं तो डिवाइजेबल प्रॉफिट निकालना पड़ता है, उसके लिए आपको डिप्रिसिएशन चार्ज करना कंपलसरी होता है, अनिवार्य होता है। नहीं तो क्या होगा, जो लाभांश होगा वो धीरे धीरे जो कैपिटल है, पूंजी है, उसमें से आप बांटने लगेंगे, और जबकि लाभांश को आप पूंजी में से वितरित नहीं कर सकते, पूंजी में से डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया जा सकता। तो ये सारी रीजंस होते हैं जिसकी वजह से या ये कह सकते हैं कि ये आवश्यकता है या आपके ऑब्जेक्ट्स हैं या फिर इम्पोर्टेंस है जिसके लिए हमें डिप्रिसिएशन को प्रोविजन या आयोजन करना चाहिए या करना पड़ता है। तो आपके क्लियर हो गया होगा कि जो है डिप्रिसिएशन क्या होता है या क्यों उसको चार्ज किया जाता है, इसके रीजन क्या होते हैं। आगे एम सी क्यूज मैंने जो आपको सॉल्व करा है वहाँ पर मैंने रीजन को भी डिटेल में समझाया है, धीरे धीरे समझेंगे तो हमारे लिए आसान रहेगा। डिप्रिसिएशन के मेथड क्या होते हैं या इससे जो न्यूमेरिकल कुछ क्वेश्चंस भी बन सकते हैं, तो इसका वीडियो की अलग से आएगी, इसमें मैं आपको न्यूमेरिकल बेस के बता दूंगी कि किस तरह से सॉल्व करने हैं, या अगर क्वेश्चन आता है कि डिप्रिसिएशन इस मेथड से सॉल्व करना है तो वहाँ पर हम उसे अच्छे से समझ सकें। इसका एक नेक्स्ट पार्ट भी आएगा जिसमें हम वहाँ पर इसके जो मेथड्स होते हैं उसको भी समझेंगे। तो आइए एम सी क्यूज क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं और उसे सॉल्व करते हैं।
आइए फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
Depreciation is caused by, ह्रास का कारण होता है प्राइस फ्लक्चुएशंस, मूल्य उच्चावचन, सेल, विक्रय, यूज ऑफ एसेट, संपत्ति का प्रयोग, नन, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन में कह रहा है कि जो ह्रास होता है कि किस कारण से लगाया जाता है, क्यों जो डिप्रिसिएशन लगता है, तो उसको समझने के लिए पहले हमें ये जानना इंपॉर्टेंट है कि ह्रास होता क्या है, what is depreciation. तो जैसे जैसे कोई संपत्ति है, कोई एसेट हमारे पास है, उसके मूल्य में, उसकी वैल्यू में कमी होती चली जा रही है, उसे कहा जाता है डिप्रिसिएशन या फिर ह्रास। तो जैसे कि अगर फॉर एग्जांपल लें, आपके पास बाइक है या स्कूटी है, तो अगर आज आपने वो खरीदी है वन लाख की प्राइस पर, तो धीरे धीरे क्या होती है, उसकी मार्केट वैल्यू कम होती जाएगी। जब दस साल बाद अगर आप उसको जो है सेल करने रीसेल करने जाएंगे तो वहाँ पर उसकी मार्केट वैल्यू काफ़ी कम हो चुकी होगी। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि धीरे धीरे क्या होता है, उसमें टूट फूट होती जाती है, घिसावट आती जाती है, मॉडल पुराना हो जाता है, इस वजह से उसकी मार्केट वैल्यू भी कम हो जाती है। वो डिप्रिसिएशन की वजह से होता है, ह्रास लगने की वजह से होता है। यही हो जाती है कि किसी भी संपत्ति के, किसी भी एसेट के मूल्य में होने वाली धीरे धीरे जो कमी होती है वही क्या कहलाती है, हमारी डिप्रिसिएशन कहलाती है, ह्रास कहलाती है। अब क्वेश्चन ये कि क्या कारण होते हैं ह्रास के, तो जो आपका ऑप्शन दे रखे हैं इसमें एक ऑप्शन जो आपका संपत्ति का प्रयोग है, यूज ऑफ एसेट है, वो होता है डिप्रिसिएशन का कारण, इस वजह से भी डिप्रिसिएशन लगता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो दो तरह के हो जाते हैं इसके कारण, एक होते हैं इंटरनल और दूसरे होते हैं एक्सटर्नल। इंटरनल कॉजेज जो होते हैं कि किस तरह की संपत्ति है, किस तरह की एसेट है, उसके नेचर पर डिपेंड करता है। तो इसमें आपकी कौन कौन से हो जाते हैं, एक होता है प्रयोग से ह्रास यानी कि वेयर एंड टेयर। जब हम एसेट्स को यूज करते हैं, जैसे बिल्डिंग है, प्लांट है, मशीनरी है कोई, उसको जैसे जैसे हम यूज करेंगे धीरे धीरे क्या होती है, उसमें टूट फूट होती रहती है, वो धीरे धीरे नष्ट होती चली जाती है। समाप्त होने से ह्रास, एग्जॉक्शन, कुछ पेड़ आप लगाइए तो क्या होता है, धीरे धीरे वो समाप्त होते जाते हैं, खत्म होते चले जाते हैं। खाली होने से ह्रास, डिप्लेशन, जैसे कि तेल का कुआं है, सबसे अच्छे इसके उदाहरण यही रहते हैं कि जो तेल का कुआं है जैसे जैसे आप उसमें से निकालते जाएंगे धीरे धीरे उसमें भी कमी होती चली जाती है। शीघ्र नष्ट होने वाली वस्तुओं पर ह्रास, डिटोरिएशन, इसमें रहता है कि कुछ इस तरह की अस्थायी संपत्तियां होती हैं, जैसे कि कुछ खाने वाली वस्तुएं होती हैं, अगर उसको फौरन यूज़ ना किया जाए, कुछ टाइम लिमिट तक यूज़ ना किया जाए तो वो भी ख़राब हो जाती है, वो भी एक टाइप है डिप्रिसिएशन का। एक्सटर्नल कॉजेज जो होते हैं तो जैसे से एक हो जाएगा समय बीतने पर ह्रास, यानी कि जब समय बीतने पर ह्रास में क्या रहता है कि जो संपत्तियां होती हैं उनका अपना एक लाइफ होती है, उस लाइफ के टाइम जैसे दस साल की है, पाँच साल की है, तो उसकी भी एक एक्सपायरी डेट समझ लीजिए होती है, उसकी जो जीवन काल है, उसकी जो लाइफ टाइम है, उसको समाप्त हो जाने के बाद उसकी वैल्यू भी है ज़ीरो हो जाती है। जिन लोगों के पास आपके पास व्हीकल्स होंगी, आप लोग को आइडिया होगा इसके बारे में।
अपचलन से ह्रास हो सकता है। ऑब्सोलेंस जिसे बोला जाता है कि जब नई मशीनरी के बनने जाने के बाद पुरानी मशीनरियाँ जो होती हैं, जैसी नई टेक्नोलॉजी आती है वैसी जो आपकी पहले अभी तक आप यूज़ कर रहे थे वो टेक्नोलॉजी पुरानी हो जाती है। बाजार मूल्य में स्थायी गिरावट से ह्रास, permanent fall in the market value. अगर कुछ संपत्तियां ऐसी हैं जैसे कि अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें और उसके बाजार मूल्य में स्थायी गिरावट आ जाती है, मूल्य में कमी आ जाती है, तो वो भी क्या है, एक डिप्रिसिएशन का ही टाइप होता है। तो ये कारण हो जाते हैं दो तरह के, इंटरनल और एक्सटर्नल, जिससे कि डिप्रिसिएशन होता है। मैंने सारे आपको जो है डिटेल में समझा दिए, एग्जाम में कोई भी आपको पूछेगा तो आप क्लियर रहेंगे कि डिप्रिसिएशन क्या होता है। यहाँ पर क्या है करेक्ट आंसर होगा, हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्रास को परिभाषित करें। Define depreciation. An increase in the value of an asset over time, resource diminishes over the long run because of utilization, assets that can quickly be turned into cash, none. तो यहाँ पर एक तरह से आपसे ह्रास की डिप्रिसिएशन की डिफिनेशन पूछी है कि क्या होती है। तो यहाँ पर जब हम लॉन्ग टाइम में तक किसी भी एसेट को यूज करते हैं तो धीरे धीरे वो क्या होता है, समाप्त हो जाता है, इस वजह से आपका डिप्रिसिएशन लगता है। तो करेक्ट आंसर जो होगा हमारा वो हो जाएगा ऑप्शन बी कि लंबे समय में उपयोग के कारण संसाधन समाप्त हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, और वही कमी क्या कहलाती है, डिप्रिसिएशन कहलाती है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्रास का मुख्य उद्देश्य क्या है? What is the principal objective of depreciation? Show last year's profit, show records to income department, to get a tax rebate, to calculate net profit. तो यहाँ पर बेसिकली ये पूछा जाता है कि जो ह्रास हम लगाते हैं, डिप्रिसिएशन चार्ज किया जाता है, तो उसका मेन रीज़न क्या होता है, क्यों दिखाया जाता है डिप्रिसिएशन को, जो हम बुक्स बना रहे हैं, जो हम अपने अकाउंट्स रख रहे हैं उसमें। तो उसका मेन आपका जो रीज़न होता है या जो मेन उद्देश्य ऑब्जेक्टिव होता है वो ये रहता है कि सही प्रॉफिट को, नेट प्रॉफिट को पता लगाने के लिए। अगर हम जो है डिप्रिसिएशन चार्ज नहीं करेंगे तो हमारी जो एसेट है, जो जैसे कोई एसेट हमने पाँच साल पहले ली थी, आज पाँच साल बाद उसकी वैल्यू काफ़ी घट चुकी है, वो एसेट बहुत कम रह गई है। लेकिन अगर उसी मूल्य पर हम अपने अकाउंट्स में, अपने बुक्स में दिखाते जाएंगे तो वहाँ पर ये रहेगा कि हमारा जो नेट प्रॉफिट है वो सही हम नहीं दिखा पाएंगे, क्योंकि हमने एक्चुअल में जितनी एसेट दिखा रही होती है हमारे पास नहीं होंगी, जिसकी वजह से क्या होगा, हम प्रॉफिट अपना सही नहीं दिखा पाएंगे। इसलिए ज़रूरी होता है डिप्रिसिएशन को चार्ज करना। तो क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर कि टू कैलकुलेट नेट प्रॉफिट, इसलिए डिप्रिसिएशन लगाना ज़रूरी होता है, इंपॉर्टेंट होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। इसके अलावा भी कुछ हो सकते हैं इसके उद्देश्य या आवश्यकता कह सकते हैं। आर्थिक स्थिति जानने के लिए, to know the financial position, ये पता चले कि कितनी एसेट्स हमारे पास हैं अभी करंट में। पूंजी को डूबने से बचाना, प्रिवेंट इरोजन ऑफ कैपिटल, कि अगर हमने डिप्रिसिएशन का प्रोविजन नहीं किया है या डिप्रिसिएशन को चार्ज नहीं कर रहे हैं, हम नहीं दिखा रहे हैं, तो वहाँ पर हम सही ढंग से ये नहीं बता पाएंगे कि एसेट्स कितनी है, तो जो कैपिटल दिखाएगी या जो बैलेंस शीट हमारी है वो सही हमें स्थिति को नहीं बता पाएगी।
संपत्ति के प्रतिस्थापन के लिए भी रिप्लेसमेंट ऑफ एसेट, कि अगर हम चार्ज करेंगे तो एक हमारे पास उसका हम प्रोविजन भी रखेंगे, तो कि डिप्रिसिएशन फंड बनाए जाते हैं या इन्वेस्टमेंट फंड बना दिया जाता है डिप्रिसिएशन का, जिसमें कि जो अमाउंट होता है उसको ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो जब भी संपत्ति जो एसेट होती है वो पूरी तरह समाप्त हो जाती है तो हमारे पास इतना फंड होता है कि उसी से हम नई संपत्ति को रिप्लेस कर देते हैं। तो वहाँ पर डायरेक्ट बिजनेस से हमें एक बार में पैसे नहीं निकालने पड़ते, जिसकी वजह से क्या रहता है कि एक तरह से कह सकते हैं सिंपल है कि बिजनेस का बजट नहीं बिगड़ता, ऑलरेडी हमारे पास उतना फंड होता है। लाभांश का बंटवारा करने के लिए डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिविडेंड, कि जो विभाज्य लोग योग्य लाभ निकाला जाता है, डिवाइजेबल प्रॉफिट निकाला जाता है जिसमें से कि डिविडेंड को दिया जाता है, उसके लिए भी डिप्रिसिएशन चार्ज करना ज़रूरी होता है। तो ये सारे वो आवश्यकता कह लीजिए या महत्व है या उद्देश्य है जो इम्पोर्टेंट होते हैं डिप्रिसिएशन चार्ज करने के लिए। तो मैंने सबको ही आपको डिटेल में समझा दिया। यहाँ जो उद्देश्य है शुद्ध लाभ की गणना करना, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्रास का क्या कारण है? What cause depreciation? Loss of goods, purchase of goods, increase liability, wear and tear. तो अभी मैंने आपको समझाए थे ये सारे कारण, तो उसमें वेयर एंड टेयर भी था कि जो टूट फूट हो जाती है जिससे भी संपत्तियां धीरे धीरे समाप्त हो जाती हैं। तो एक आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खातों में ह्रास का प्रावधान करने के पीछे क्या कारण है? What is the reason behind making a provision for depreciation in account? To show the current value of asset, to show current liabilities, to charge the cost of assets against profit, to purchase new asset. यहाँ पर पूछ रहा है कि जो खातों में हम डिप्रिसिएशन का प्रोविजन करते हैं, ओके प्रोविजन भी किया जाता है जिससे कि जब आवश्यकता हो तो हमारे पास इतना ही अमाउंट हो कि हम उससे रिप्लेस कर सके। तो उसके पीछे क्या कारण होता है? तो उसके पीछे ये कारण होता है कि जो प्रॉफिट है हमारा, उस प्रॉफिट में से हम डिप्रिसिएशन को निकाल करके उसका प्रोविजन कर सकें, जिससे कि जब आवश्यकता हो तो वहाँ पर हमारा बस इतना फंड हो और हमें कहीं और पर से उस अमाउंट को ना निकालना पड़े, इसलिए चार्ज किया जाता है प्रॉफिट में से प्रोविजन, इसीलिए चार्ज किया जाता है प्रॉफिट में से जो हमारा डिप्रिसिएशन है वो। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा to charge the cost of assets against profit. Correct answer हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विधि के अनुसार मूल्य ह्रास स्थिर रहता है? The depreciation remains constant according to which method? Single charge method, unit of production, declining balance, straight line method. तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि वो कौन सा मेथड है जिसमें जो डिप्रिसिएशन चार्ज किया जाता है वो हमेशा एक जैसा स्थिर रहता है, चेंज नहीं होता। तो वो हो जाता है स्ट्रेट लाइन मेथड, जिसमें एक आपका निर्धारित दर से लगाया जाता है, उस पर ही आपका हर वर्ष डिप्रिसिएशन चार्ज किया जाता है, उसमें कोई चेंजेस नहीं आता। करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्रास किस संपत्ति पर लगाया जाता है? Depreciation is charged on fixed asset, current asset, both fixed and current asset, none of the above. Depreciation होता है वो किस तरह के एसेट पर लगता है? ये फिक्स्ड एसेट पर लगता है, जो स्थायी संपत्तियां होती हैं उन पर चार्ज किया जाता है। एक आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्योंकि बात ये हो रही थी कि लंबी अवधि, क्योंकि एक कुछ दिन में या कुछ महीनों में तो टूट फूट की बात नहीं हो रही ना, लॉन्ग टर्म की बात हो रही है, तो लंबी अवधि की बात होगी तो वहाँ हमारी फिक्स्ड एसेट ही आ जाएंगी। तो एक आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संपत्ति पर ह्रास नहीं लगेगा? Which of the following asset generally assumed not to depreciate? Machinery, building, land, all of the above. अच्छा क्वेश्चन है, तीनों ही एसेट क्या है आपकी, फिक्स्ड एसेट ही है, लेकिन कौन सी एसेट ऐसी है जिस पर डिप्रिसिएशन चार्ज नहीं हो लगता या नॉर्मली जिसे नहीं माना जाता है कि ह्रास हुआ है? मशीनरी पर भी होता है, बिल्डिंग पर भी होता है, लेकिन जो भूमि होती है, लैंड होती है, क्योंकि डिप्रिसिएशन में होता है कि धीरे धीरे वो कम होती जाती है, लेकिन अगर हम बात करें भूमि की, लैंड की, तो जितनी है नॉर्मली उतनी ही रहती है, उसमें कोई कमी नहीं होती है। हाँ, उसकी प्रोडक्टिविटी घट जाती है, लेकिन वो भूमि उतनी ही रहती है, लैंड उतनी ही रहेगी, इसलिए माना जाता है कि वो अब उस पर ह्रास चार्ज नहीं किया जाता या फिर डिप्रिसिएबल नहीं होती है। तो एक आंसर यहाँ पर होगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयकर अधिनियम के अंतर्गत ह्रास किस पर मिलता है? Under income tax act depreciation is allowed on purchase price, market price, return down value, face value. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि जो आपका इनकम टैक्स एक्ट है उसके अंतर्गत जो डिप्रिसिएशन होता है वो किस वैल्यू पर, किस मूल्य पर या किस प्राइस पर लगाया जाता है। तो ये आपका जो रिटर्न डाउन वैल्यू है, यानी कि जो अवलिखित मूल्य होता है, उस मूल्य पर लगाया जाता है। तो एक आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोधित ह्रास को अगले कितने कर निर्धारण वर्षों तक समायोजन हेतु आगे ले जाया जा सकता है? For how many assessment years unabsorbed depreciation can be carried forward for set off? Five years, seven years, eight years, unspecified period. Question में कह रहा है कि जो अशोधित ह्रास है, जो अनअब्सॉर्ब्ड डिप्रिसिएशन है, उसको आप कितने वर्षों तक, कितने कर निर्धारण वर्षों तक आगे ले जा सकते हैं और वो आपका लीगल होता है, वैलिड होता है। तो यहाँ पर जो अशोधित ह्रास होता है, अनअब्सॉर्ब्ड डिप्रिसिएशन होता है, उसको आप अनस्पेसिफाइड पीरियड तक के लिए ले जा सककर अपने जो प्रॉफिट होगा उससे रिटर्न ऑफ कर सकते हैं, उससे प्रोविजन कर सकते हैं, उसकी कोई टाइम लिमिट नहीं है। तो एक आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्रास है, depreciation charges are cash expenses, financial expenses, non cash expenses, non operating expenses. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि ये जो डिप्रिसिएशन होता है, ये जो चार्जेस इसके होते हैं ये किस तरह के होते हैं?
नगद व्यय होते हैं, या फिर वित्तीय व्यय हैं, या फिर गैर नगद व्यय हैं, या गैर परिचालन व्यय हैं। तो जब बात करते हैं हम कि ये डिप्रिसिएशन चार्जेस किस तरह के होते हैं, तो ये नॉन कैश एक्सपेंसेस होते हैं, गैर नगद व्यय होते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्रास योग्य संपत्तियों का उसके उपयोगी जीवन के बाद अनुमानित मूल्य कहा जाता है। The estimate value of depreciable assets after its useful life is called actual value, replacement value, disposal value, current value. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि ऐसी एसेट्स जिन पर डिप्रिसिएशन लगाया जाता है तो उनके उस जीवन काल के बाद जो भी उसकी लाइफ है उस लाइफ के बाद तो उनका मूल्य बचता है, उसे क्या कहा जाता है? उसे अवशिष्ट मूल्य कहा जाता है, डिस्पोजल वैल्यू कहा जाता है। एक आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल्य ह्रास मुख्य रूप से निम्न के कारण प्रदान किया जाता है। Depreciation is primarily provided due to reduce tax burden, replacement of fixed asset in future, comply with legal requirements, all of the above. तो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि जो डिप्रिसिएशन है वो किस कारण से दिया जाता है? कर का बोझ कम करने के लिए, भविष्य में जो स्थायी संपत्तियां या अचल संपत्तियां उनके प्रतिस्थापन के लिए, कानूनी आवश्यकताओं का अनुपालन करने के लिए। तो यहाँ पर जो डिप्रिसिएशन होता है, जो मुख्य रूप से अगर हम कहें कि क्यों दिया जाता, तो वो हो जाता है मेन आपका फ्यूचर में जो आपकी फिक्स्ड एसेट है उसके रिप्लेसमेंट के लिए आपके पास फंड को एक उतना इकट्ठा हो कि जिससे आसानी से आप रिप्लेस कर सकें उस एसेट को। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, an asset was purchased for rupees twenty five thousand and was depreciable under reducing balance method at the rate of ten percent per annum. What is the value of the asset at the end of three years? Question का मतलब है कि एक संपत्ति है जो पच्चीस हजार रुपये में क्रय की गई थी, खरीदी गई थी, और उस पर दस परसेंट प्रतिवर्ष की दर से जो आपका इस क्रमागत ह्रास पद्धति है उससे ह्रास चार्ज किया जाता है, ह्रास लगाया जाता है। तीन साल के बाद अब संपत्ति का मूल्य क्या होगा? यहाँ पर ये नहीं पूछा है कि डिप्रिसिएशन कितना होगा, आपसे ये पूछा है तीन वर्ष के बाद संपत्ति का मूल्य क्या होगा, एसेट की वैल्यू कितनी निकल के आएगी। आइए देखें कि कैसे सॉल्व करेंगे इसे हम। क्या वैल्यू है? पच्चीस हजार की वैल्यू है। इसको सॉल्व करने के लिए जो ओरिजिनल इसकी कॉस्ट है पच्चीस हजार की है, लिख लीजिए। फर्स्ट ईयर में आप डायरेक्ट टेन परसेंट डिप्रिसिएशन लगाएंगे पच्चीस सौ का, लेस करिएगा कितना बैलेंस बचा, आपके पास बैलेंस आएगा twenty two thousand five hundred, बाईस हजार पाँच सौ का। सेकेंड ईयर में फिर हम जो टेन परसेंट चार्ज करेंगे, तो अब हम जो चार्ज करेंगे वो हम चार्ज करेंगे जो हमारा twenty two thousand five hundred आया है, बाईस हजार पाँच सौ की अब जो हमारे पास एसेट बची है, रिमेन है, उस पर हम चार्ज करेंगे टेन परसेंट, तो कितना निकल के आएगा हमारा दो हज़ार दो सौ पचास रुपये डिप्रिसिएशन आएगा सेकेंड ईयर का। अब उसे हम फिर लेस कर देंगे जो हमारी twenty two thousand five hundred की जो वैल्यू थी एसेट की उसमें से, तो बैलेंसिंग अमाउंट कितना आएगा twenty thousand two hundred fifty, बीस हज़ार दो सौ पचास। अब थर्ड ईयर में, क्योंकि आपसे तीन वर्ष के लिए कहा था, तो तीसरे ईयर साल फिर निकाला जाएगा टेन परसेंट। तो अब जो निकलेगा किस पर निकलेगा वैल्यू पर, बीस हज़ार दो सौ पचास की जो twenty thousand two hundred fifty की जो वैल्यू है, अब उस पर हम टेन परसेंट चार्ज करेंगे, कितना आएगा टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव, दो हज़ार पच्चीस। अब हम इसे लेस कर देंगे जो हमारी एसेट की वैल्यू थी उसमें से, तो अब कितना बैलेंसिंग अमाउंट हमारा थर्ड ईयर के बाद बचेगा डिप्रिसिएशन चार्ज करने के बाद का, कितना आ जाएगा eighteen thousand two hundred twenty five, यानी कि अठारह हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये। यही हो जाएगी हमारी तीन वर्ष के बाद जो संपत्ति का मूल्य है वो, तो यही होगा हमारा करेक्ट आंसर। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा ऑप्शन सी। कंफ्यूज करने के लिए आपसे जो है तीनों ही अमाउंट दे रखे गए हैं, पहले वर्ष में जो आया वो उतना दे रखा है, सेकेंड ईयर का बीस हज़ार दो सौ पचास भी दे रखा है, यहाँ पर निकाल के जब सॉल्व करेंगे तो आएगा आपका अठारह हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये। करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। तो इस तरह से सॉल्व किया जाता है। अगर एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछता है किसी भी मेथड का होगा तो ध्यान रखिएगा किस मेथड के अनुसार पूछा है, उसके अकॉर्डिंग आपका आंसर होगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। एग्जाम में ज़्यादातर जो आपके डिमिनिशिंग वैल्यू मेथड है वही पूछता है, क्योंकि ज़्यादा कंफ्यूजन उसी में होती है, तो इसीलिए ज़्यादातर क्वेश्चन आपका उसी से रिलेटेड ही आता है, इसीलिए उसी का एक क्वेश्चन मैंने यहाँ पर इंक्लूड भी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमूर्त संपत्तियों पर ह्रास की दर है, the rate of depreciation on intangible assets is twenty five percent, fifteen percent, twenty percent, five percent. Question में कह रहा है कि जो अमूर्त संपत्तियां हैं, जो इंटेंगिबल एसेट होती हैं, उन पर जो डिप्रिसिएशन चार्ज किया जाता है तो उसकी कितनी वैल्यू होती है, कितनी परसेंटेज होती है, उसे किस परसेंटेज पर उसको चार्ज किया जाता है, तो वो चार्ज किया जाता है ट्वेंटी फाइव परसेंट पे, पच्चीस परसेंट पर। एक आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और फ्रेंड्स साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.